की आवाज़ GN bharat में आपका बहुत ही स्वागत है। और हमने आपको कल जैसा दिखाया था कि कैसे राजयोग सीखकर द्रौपदी मुर्मू देश की राष्ट्रपति बन चुकी है। बहुत गौरव की बात है एक आदिवासी महिला होकर उड़ीसा के एक छोटे से गांव से होकर वहां तक का सफर तय करना। लेकिन आज इसी खुशी में देश के हर, अ, राज्य के जो आदिवासियों हैं उनके अंदर एक अलग का उमंग दिख रहा है, एक अलग सा जज्बा दिख रहा है। और वही जज्बा रांची में भी देखने को हमें मिला जब महिलाएं जो है वो अरगोड़ा चौक के समीप, अ, बीजेपी, अ, के नेतृत्व में एकत्रित होकर ट्रेडिशनल सॉन्ग बजाकर अपने पारंपरिक कपड़े पहनकर पारंपरिक सॉन्ग पर, पारंपरिक गाने पर डांस करती हुई नजर आ रही है। ताल से ताल मिलाते हुए चेहरे पर बहुत खुशी का हाव भाव है कि हमारे, अ, हमारे कम्युनिटी की, अ, जो द्रौपदी मुर्मू है वो देश की राष्ट्रपति बन चुकी है। इस बात का उन्हें बहुत खुशी है। आप देख सकते हैं हमारे विजुअल के माध्यम से कि किस तरीके से, आ, डांस कर रही है। और इसके साथ ही रांची की महापौर आशा lakra से भी हमने बात करी। आइए सुनते हैं उन्होंने क्या कुछ कहा।
भारत के इतिहास में पहली बार ऐसी महिला जिन्होंने सामाजिक तौर पर, राजनीतिक तौर पर और प्रशासनिक तौर पर एक अनुभव प्राप्त किए हैं, कई उतार चढ़ाव को देखते हुए आज एक मुकाम हासिल किए हैं। मैं नरेंद्र भाई मोदी का बहुत आभार व्यक्त करती हूँ कि ऐसी महिला जो एक अंतिम गांव में रहने वाली महिला को आपने उठा करके सर भारत के सर्वोच्च पद पर आपने आसीन किए हैं। मैं नरेंद्र भाई मोदी का बहुत आभार व्यक्त करती हूँ कि आपका दृष्टिकोण, आपका दृश्य ऐसे जगह पर है जो कभी कोई कल्पना नहीं कर सकते हैं। आपने कहे थे कि अंत्योदय में रहने वाले हर व्यक्ति को आगे आने का मौका है, उन तक योजना पहुंचाने का काम है। आपने तो ऐसी महिला जिन्होंने कभी सोचे भी नहीं होंगे, तमाम संकटों से जूझते हुए भी हिम्मत किया है और आज देश का सर्वोच्च पद पर जीत करके आई है। तो मैं द्रौपदी मुर्मू जी को बहुत बहुत शुभकामना और बधाई करती हूँ। बोलिए द्रौपदी मुर्मू की।
तो जैसा आपने साफ तौर पर सुनते हुए कहा आशा lakra को कि उन्हें बहुत गर्व है, बहुत प्राइड है, उन्होंने जयकारे भी लगाए हैं द्रौपदी मुर्मू के। और जैसा हमने आपको कहा था कि द्रौपदी मुर्मू ने अपने जीवन में, आ, बहुत कुछ झेला है। जब आपको जानकर हैरानी होगी कि महज तीन महीने की थी उनकी एक बेटी जब उनकी बेटी का देहांत हो गया। अभी तक का उनके गांव में इस बारे में कोई बात नहीं करता है। और दो हज़ार दस में, अ, दो हज़ार नौ में उनके एक बेटे का देहांत हुआ, दो हज़ार बारह में दूसरा, दो हज़ार चौदह में उनके पति चल बसे। बैक टू बैक इतनी ज़्यादा, अ, प्रताड़ना, इतना ज़्यादा दुख झेलने के बाद ये वो शख्स है द्रौपदी मुर्मू जो टूटी नहीं, बल्कि एक कहावत है कि जब मुश्किल आता है तो कई लोग टू-, टूट जाते हैं, अ, बिखर जाते हैं, तो वही कई लोग निखर जाते हैं। ये, अ, जो कहावत है कहीं ना कहीं सटीक रूप से फिट बैठता है द्रौपदी मुर्मू में। जब वो मुश्किल आया तो वो टूटी नहीं, वो बिखरी नहीं, बल्कि बिखर के वो निखर गई और ज़्यादा। आपको बता दें माउंट आबू में हमने आपको कल इन्फॉर्मेशन दिया था कि माउंट आबू में वो रेगुलर जाती थी ब्रह्म कुमारी पास। अभी जो और जो हमारे पास डिटेल्स हमने जब निकाला तो हमें पता चला कि वो साल में हमेशा एक दो बार जाती है। रा-, अब रा-, झारखंड के राज्यपाल बनने के बाद थोड़ा जाना वहाँ पे कम हो गया है, लेकिन अभी भी वो वहाँ जाती है, राजयोग का प्रैक्टिस करती है, सुबह साढ़े तीन बजे उठ जाती है, मेडिटेशन करती है, योग करती है, साधना करती है और इसके बाद अपने दिनचर्या का काम शुरू करती है। बहुत कर्मठ है। द्रौपदी मुर्मू के बारे में कहा जाता है, आ, ऐसा उनके जो पार्टी के लोग हैं या फिर उनके जो सहयोगी है वो हमेशा ये कहते हैं कि इतनी कर्मठ है, ये ऐसा नहीं कि वो राज्यपाल बन गई या फिर कल को जाके वो राष्ट्रपति बन जाएगी। आपको बता दें राज राज राजभवन तो इतना बड़ा होता है, राष्ट्रपति भवन तो इससे पाँच गुना ज़्यादा बड़ा होता है, उसमें लगभग 320 कमरे होते हैं, ऐशो आराम की ज़िंदगी होती है। लेकिन वो द्रौपदी मुर्मू जिन्होंने ज़िंदगी भर संघर्ष किया है, वो राज्यपाल भी झारखंड की थी तो देखा जाता था कि वो शांति से अपने केबिन में बैठती नहीं थी, बल्कि हर वक्त जायजा लेते रहती थी कि कहाँ पे क्या हो रहा है, स्पेशली महिलाओं और आदिवासियों के हित में ये सरकार क्या कर रही है। बहुत पैनी नजर रखती थी वो सरकार पे जब बात आदिवासी कम्युनिटी और महिलाओं की आती थी। तो देखना बहुत ही दिलचस्प होगा कि देश के सर्वोच्च पद पर बैठ चुकी है द्रौपदी मुर्मू और वहां पे राष्ट्रपति राज्यपाल बन के तो उन्होंने बहुत बेहतरीन काम किया, राष्ट्रपति बनकर क्या वही वही जोश के साथ वो काम करेगी। इससे पहले एपीजे अब्दुल कलाम थे जिनके लिए बहुत बहुत लोकप्रिय रहे हैं वो राष्ट्रपति। अब तक देखा जाए राष्ट्रपति के रूप में तो एपीजे अब्दुल कलाम बहुत ज़्यादा लोकप्रिय रहे और उन्हें बच्चों के लिए और सबके लिए अपने राष्ट्रपति भवन के दरवाजे खोल के रखे थे। तो कुछ कुछ लोग जो है वो तुलना कर रहे हैं, वो कह रहे हैं क्या द्रौपदी मुर्मू अगला एपीजे अब्दुल कलाम बन पाएगी। देखना बहुत ही दिलचस्प होगा क्योंकि स्पेशली शिक्षा और बच्चों से द्रौपदी मुर्मू का भी खास लगाव है। क्या कुछ आने वाले पाँच सालों में वो करती है और किस जज्बे के साथ, इसका पूरा निरीक्षण तो मीडिया करते रहेगा और हम आपको दिखाते भी रहेंगे। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए GN bharat. धन्यवाद।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।